तहरीक तालिबान पाकिस्तान और बाकी जो आतंकी गिरोह हैं और बलोच फ्रीडम फाइटर्स हैं, मैंने आपको पिछले कुछ वीडियोस में ये बताया था कि इनकी सांठगांठ हो गई है, इनके संगठन मिल गए हैं और इन्होंने बोला है कि ठीक है, आपके और हमारे एम एक ही हैं, यानी कि पाकिस्तानी फौज को और पाकिस्तानी स्टेट को ठोकना है। बाकी जो हमारे बीच में मतभेद हैं वो बाद में सॉर्ट आउट करेंगे, पहले मिलकर इनको पीटते हैं। खानेवाल एक जगह है पंजाब में, पाकिस्तान में। खानेवाल बड़ा फेमस है। खानेवाल शहर ज्यादा बड़ा नहीं है, बहुत छोटा शहर है, लेकिन बड़ा फेमस है खानेवाल। और एक ज़माने में यहाँ पे काफ़ी हिंदू हुआ करते थे, जैसे कि पूरे पंजाब में थे, पाकिस्तानी पंजाब में। फिर वो यहाँ पे आए तो मैं मिल चुका हूँ दो तीन लोगों को जो कहते थे कि साहब हमारे जो बड़े थे वो खानेवाल से आए थे। तो उसी खानेवाल में जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, ये काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की मुझे लगता है पाकिस्तान में, राइट, इनकी थोड़ी सी किस्मत खराब है। पहले इनको बंदी बना लिया खैबर पख्तूनख्वा में, इनके ऊपर अटैक कर दिया और वहां पे इनको बंदी बना के रखा। अब दो बंदे मार दिए काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के। वो होटल में गए होंगे खाना शाना खाने के लिए, बेसमेंट में सुनने में आया, जियो न्यूज का आर्टिकल है कि बेसमेंट में उनको मार डाला। पाकिस्तान में कत्लो गारत कोई नई बात नहीं है, ये नया क्यों है? मैं आपको थोड़ा सा एक मिनट लेकर ना मैं आपको समझाना चाहता हूं कि हो क्या रहा है, वरना ये हेडलाइन में निकल जाती है, दो मारे गए, तीन मारे गए, एक मारा गया ना, ये अलग मामला है। मामला सिर्फ ये नहीं कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के हैं, ठीक है, ये मामला इसलिए जरूरी है क्योंकि पंजाब में एक्शन हुआ है। एक एक्शन उन्होंने करा था इस्लामाबाद में, आपको याद होगा, जहां एक बंदे को मारा, यहां पे दो बंदे को मारा। ये कह रहे हैं, इसकी मैसेजिंग क्या है, ये कौन सा संदेशा देना चाहते हैं जो टेररिस्ट्स हैं, टीटीपी वाले या कोई भी जो टेररिस्ट आउटफिट है जो अफगानिस्तान से या पाकिस्तान के ट्राइबल एरिया से अटैक कर रही है, ये संदेशा ये देना चाहते हैं कि आप इस गलतफहमी में बिल्कुल मत रहना कि हम लोग सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान तक महदूद हैं, वहीं तक हमारा वर्चस्व है। आप ये गलती मत करना, हम चाहेंगे तो इस्लामाबाद में भी मारेंगे, हम चाहेंगे पंजाब के अंदर भी आएंगे मारेंगे, हम जहां चाहें वहां कर सकते हैं। कराची में ये लोग कर चुके हैं। बेसिकली इसकी मैसेजिंग जो है, एज एन एनालिस्ट जो मुझे समझ में आ रहा है, ये ये कोई टैक्टिकल लेवल का ऑपरेशन नहीं है। ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के अगर आप मद्देनजर इसको देखें, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के नजर से इसको देखें तो आपको पता लगेगा बड़ा स्ट्रेटेजिक किस्म का ऑपरेशन है। पंजाब में खानेवाल, खानेवाल कौन यार, कौन आ रहा है खानेवाल में? Why is Khanewal even important? पर उन्होंने करा, उन्होंने वहां पे मारा दो को। अब दो तरीके हैं मारने के, या तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले खुद मार दें, राइट, या किसी को पैसा देके मरवा दें। Anything can happen. बात यह है कि क्रेडिट कौन लेता है एंड में, कौन कहता है कि मैंने ये काम करा या मैंने ये काम करवाया। तो Pakistan, Punjab is the heart, ठीक है। ये पाकिस्तानी फिर मुझसे गुस्सा होंगे, मैं आपको बता रहा हूं, महीने दो महीने के अंदर, ज्यादा देर नहीं, आप देखिएगा लाहौर के अंदर करेंगे ये लोग, क्योंकि पाकिस्तान को ना दर्द तब नहीं होगा जब इस्लामाबाद में होगा। पाकिस्तान को कराची का भी दर्द नहीं होगा। कराची तो खैर बेड़ा ही गर्क है कराची का, वो तो आउट ऑफ कंट्रोल है सिटी वो।
पाकिस्तान को असली दर्द तब होता है जब लाहौर में कुछ होता है। Lahore is the heart of Pakistan. ये जो लाहौरी चूरन खिलाते हैं ना जितने भी टीवी एंकर हैं, that I call Lahori चूरन, ये लाहौर में, और ये लाहौर में करेंगे। फिर पाकिस्तानियों आप ये मत बोलना कि मेजर तुमने करवाया, तुमने वैसे ही F I R F I R काट रखे मेरे खिलाफ पाकिस्तान के अंदर। मेरा काम है एनालाइज करना, तो मैं एनालाइज कर रहा हूं कि देर सवेर ये लाहौर पे अटैक करेंगे। जो आतंकवादी हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान करे, बलोच करें, ये लाहौर पे अटैक करेंगे, जरूर करेंगे, क्योंकि लाहौर पाकिस्तान का दिल है। वो पाकिस्तान की फाइनेंशियल कैपिटल नहीं है जो कि कराची है, वो पाकिस्तान की रियल कैपिटल नहीं है, पॉलिटिकल कैपिटल जो कि इस्लामाबाद है, लेकिन Lahore is the most important city emotionally for Pakistanis. वो झूठ बोलते हैं ना, जिनने लाहौर नहीं देखा वो जमिया ही नहीं, वो पुराना झूठ। हम भी वो जिन्होंने नोएडा नहीं देखा वो जमिया ही नहीं, जिसने लखनऊ नहीं देखा वो जमिया ही नहीं। वो झूठ तो किसी के बारे में बोल लो यार, लेकिन इनको बड़ा एक सेंटिमेंटल इमोशनल वैल्यू है लाहौर के साथ, और लाहौर में करेंगे ये लोग, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो छह महीने के अंदर, दो महीने के अंदर लाहौर पर अटैक होगा, मैं आज आपको बता रहा हूं। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये जो हमने नोट करा है रिसर्च में, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान में चाइनीज प्रोजेक्ट्स चल रहे थे दोस्तों। ये भी जियो की न्यूज है, मैं पढ़ के आपको बताता हूं। Chinese engineer suspended work on hydro power projects in Swat and Shangla districts in July twenty twenty two owing to the deteriorating condition of law and order in the country, the news reported Tuesday. A meeting under the chairmanship of Energy and Power Secretary Nisar Ahmad Khan took place on Monday that discussed the suspending suspended माफ कीजिएगा operations. और नईम खान साहब हैं C E O Pakhtunkhwa Energy Development Organisation, P E D O, पीडो, ये पता नहीं, they don't even look at the full forms and the acronyms, ये कुछ भी कर देते हैं। Said that the team of Chinese engineers working on eighty-four megawatt Mitilan hydro power project in Swat. खैर बहरहाल इसको छोड़िए, मैं आपको ये कह रहा हूं कि डर के मारे, जैसे दासू में अटैक हुआ था ना, दासू डैम पे, वो भाग गए थे, वो भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट था, वो डैम का प्रोजेक्ट था। यही अब फिर ये लोग भाग गए चाइनीज यहां से, क्योंकि चाइनीज ये कह रहे हैं कि यार तुम हमें सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते। और चाइनीज को ऐसा क्यों लगा, चाइनीज को अचानक ऐसा क्यों लगा कि पाकिस्तानी हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते? अटैक तो पहले भी हुआ चाइनीज पे, एक कराची में हुआ, एक दासू पे हुआ है। तो अब चाइनीज क्यों भागे वहां से? चाइनीज इसलिए भागे क्योंकि चाइनीज ये देख रहे हैं कि यार देखो, जिन बंदों का फर्ज है, जिन बंदों की ड्यूटी है हमें प्रोटेक्ट करना, यानी कि पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारे, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, ये खुद गाजर मूली की तरह रोज कट रहे हैं। और भाई जो अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा, जो अपने आप को सेव नहीं कर पा रहा, वो हमें कैसे सेव करेगा? तो चाइनीज ने हाथ जोड़ लिया, भाई साहब हम कहीं और जाके रहेंगे जब तक ये मामला नॉर्मलाइज नहीं होता। और मैं आपको बताता हूं, ये चाइनीज प्रोजेक्ट्स, चाइनीज को एक तो ये सब करना ही नहीं चाहिए था, पता नहीं क्या सोच कर आए थे यार चाइनीज पाकिस्तान में कि हम यहाँ पे पैसा कमाएंगे, ये कमाएंगे, वो कमाएंगे। ये इन्होंने सी पैक डुबवा दिया अपना पूरा कि हम इंडिया को एनसर्कल करेंगे और यहां से हमारा बेल्ट एंड रोड होगा और फिर हम ये करेंगे। खुश हो गए, मौज आ गई बेल्ट एंड रोड करके। उसी बेल्ट से तुम्हारी पिटाई कर रहे हैं टीटीपी वाले और रोड पे तुम्हें ले आए। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव हो गया, बेल्ट से तुम्हारी सुतैया हो रही है और रोड पे तुम खड़े हो। ये तुम्हारा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो टीटीपी ने कर दिया। अब चाइनीज वहां पे डर के मारे भाग गए, कह रहे हैं भाई साहब जान बचा के भागो पाकिस्तान से, वरना ये तो हमें मार ही डालेंगे। अच्छा, एक छोटी सी न्यूज आइटम ये भी है कि पाकिस्तानी सरकार ने बोला है कि साहब बिजली हमारे पास है नहीं, तो आठ साढ़े आठ बजे मार्केट बंद कर दो और जो शादी के हॉल हैं वो दस बजे बंद कर दो। तो जो पार्टी वार्टी है सब कुछ बंद है। लोग अब काफी ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं साहब जो रेस्टोरेंट वाले आ, मामले हैं पूरे के पूरे, तो रेस्टोरेंट किस तरीके से साहब, वो तो रात को डिनर तो साढ़े आठ नौ के बाद ही शुरू होता है, आप कह रहे हैं साढ़े आठ बजे बंद कर दो, तो गवर्नमेंट कह रही है ले, कह रहे बिजली नहीं है, अंधेरे में करो डिनर, तुम्हें जो करना है मोमबत्ती लगा के करो डिनर, हमारे पास we don't have electricity. Pakistan में बहुत बुरा हाल है बिजली का, और घंटों दर घंटों उनकी कैपिटल सिटी में इस्लामाबाद में लोड शेडिंग होती है। तो आप समझ लीजिए कि गरीब आदमी क्या करेगा वहां पे, बहुत परेशान है गरीब आदमी। ठीक है सब।